हिमाचल में लोकसभा चुनावों के लिए कांग्रेस के शंखनाद को कांगड़ा जिला के चंबी में आयोजित परिवर्तन रैली में पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी ने संबोधित किया। अपने संबोधन के दौरान उन्होंने कहा कि अगर पार्टी सत्ता में आएगी तो जीएसटी में बदलाव करेगी, साथ ही हिमाचल जैसे छोटे प्रदेशों के हितों की रक्षा भी सबसे ज्यादा की जाएगी। उन्होंने दावा किया कि वर्तमान मोदी सरकार ने हिमाचल के लिए कुछ नहीं किया है और हिमाचल की चारों की चारों सीटें कांग्रेस जीतेगी। राहुल गांधी ने कहा कि मोदी सरकार के जीएसटी से बड़े उद्योगपतियों और टैक्स विभाग को फायदा हुआ है, जबकि छोटे और मध्यम दुकानदार खत्म हो चुके हैं। पुलवामा हमले में कांगड़ा के सीआरपीएफ जवान तिलकराज की शहादत पर उन्होंने कहा कि पुलवामा हमले के बाद कांग्रेस सेना के साथ खड़ी है। उन्होंने कहा कि ये दुख की बात है कि सीआरपीएफ जवानों की शहादत को शहीद का दर्जा नहीं दिया जाता है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस पार्टी सत्ता में आते ही सबसे पहले सीआरपीएफ, बीएसएफ, आईटीबीपी व अन्य पैरामिलिट्री जवान और सीमा के भीतर और बाहर सेवाएं देने वाले जवानों को शहीद का दर्जा देगी। उन्होंने आरोप लगाया कि पुलवामा हमले के बाद विपक्ष सरकार के साथ खड़ा था, लेकिन प्रधानमंत्री खुद हर मुद्दे का राजनीतिकरण कर रहे हैं।